हेलो दोस्तों, welcome to our channel Aj Medicines. मेरा नाम है अजीत और आज मैं आप लोगों के सामने एक नई वीडियो के साथ हाजिर हूँ। आज का हमारा टॉपिक होने वाला है cylip p syrup. Cylip p syrup के मैं आपको use, dose, benefit, side effect सब कुछ बताऊंगा। आप बने रहिए इस चैनल पे। अगर आप इस चैनल पे नए हो तो चैनल को कर लो सब्सक्राइब, वीडियो कर लो लाइक, क्योंकि दोस्तों मैं हमेशा मेडिसिन से रिलेटिव जानकारी इस चैनल पे लेके आता हूँ। तो बेल आइकन जरूर प्रेस करिएगा ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो डालूँ तो वो आप तक नोटिफिकेशन के थ्रू जल्द पहुंच जाए। तो चलिए देर ना करके हम वीडियो को शुरू करते हैं। Cylip p syrup एक कॉम्बिनेशन दवा है जिसका इस्तेमाल मुख्य रूप से भूख में कमी के इलाज में इसे यूज़ किया जाता है। इसके अलावा मैं इसका सही तरीका बताऊंगा आपको किस तरीके से इसे पिया जाता है जिससे हमारे शरीर को ज़्यादा फ़ायदा हो। तो चलिए मैं फ़िलहाल दिखाता हूँ इसकी पैकेजिंग, आप स्क्रीन पे देख रहे होगे। ये 200 सौ एम एल की पैकिंग में आता है और इस 200 सौ एम एल की पैकिंग का प्राइस होता है लगभग एक सौ बीस रुपये, यानी वन हंड्रेड ट्वेंटी रुपीज़ ओनली। और इसे कंपनी बनाती है टॉर्क्यू फार्मा और इसमें कॉम्पोजिशन होता है साइप्रोहेप्टाडीन टू एम जी और ट्राइकोलिन zero point two seven five gram और सॉर्बिटॉल three point five seven five gram. चलिए दोस्तों अब मैं बताता हूँ इसे यूज़ करने का सही तरीका। दोस्तों इस syrup का इस्तेमाल खाली पेट नहीं लेना चाहिए। खाली पेट लेने से यह होता है कि आपको पेट में जलन वगैरह होने लगती है और सुस्ती बहुत ज़्यादा आने लगती है। तो आप खाली पेट ना लें, खाना खाने के बाद दो चम्मच सुबह, दो चम्मच शाम को। और अगर छोटे बच्चे को देना चाहते हो, तीन साल से ऊपर के बच्चे को, तो तीन से सात साल के बच्चे को सिर्फ एक टाइम देना है रात को सोने से पहले 2.5 एम एल, यानी कि लगभग आधे चम्मच से कम। दोस्तों वीडियो को पूरा देखिएगा क्योंकि जो भी प्रोडक्ट हम यूज़ करना चाहते हैं उसके साइड इफ़ेक्ट हमें मालूम होने चाहिए, साथ साथ उसकी पूरी जानकारी भी होनी चाहिए। और अगर आपका कोई सवाल हो मुझसे तो आप कमेंट बॉक्स में लिख के पूछ सकते हो। चाहो तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे भी मैसेज कर सकते हो, इंस्टाग्राम आईडी का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो चलिए दोस्तों अब मैं बताता हूँ किन लोगों को इसका इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। जो महिला गर्भवती हैं वो इसका इस्तेमाल ना करें, या फिर जो महिला अपने बच्चे को स्तनपान कराती हैं वो इसका सेवन ना करें, या फिर जिन लोगों को मोतियाबिंद की शिकायत है आंखों की, वो लोग भी इसका इस्तेमाल ना करें। आइए दोस्तों अब जानते हैं इसके फ़ायदे। दोस्तों जिन लोगों को बहुत ज़्यादा कमजोरी या थकावट महसूस होती है उन लोगों के लिए बहुत बढ़िया syrup है ये। जब ये इसका सेवन करने लगेंगे तो खुद ब खुद उन्हें फ़ायदा देखने को मिलने लगेगा। या फिर किसी के शरीर में थोड़ा बहुत खून की कमी है उसको भी ये पूरा करता है। और जिन लोगों को भूख नहीं लगती उनकी ये भूख तो बढ़ाता ही है, और आप खुद महसूस करोगे कि पहले के मुकाबले आप ज़्यादा रोटियां खा पा रहे हो या ज़्यादा खाना खा पा रहे हो। और दोस्तों जिन लोगों को ऐसा लगता है कि उनका वज़न बहुत ज़्यादा कम है तो वो लोग इसका इस्तेमाल करेंगे तो धीरे-धीरे उनका वेट बढ़ने लगेगा। मैं आपको एक सलाह देना चाहूँगा, आप इसे यूज़ करने से पहले ज़रूर अपना वेट चेक कर लें। वेट चेक करने के बाद उसे लिख लें, कहीं नोट कर लें और एक डेढ़ महीने बाद फिर आप ज़रूर चेक करें एक बार, तो आपका वेट बढ़ चुका होगा। दोस्तों, अगर आप लोगों में से कोई अच्छी बॉडी बनाना चाहता है तो वो वीडियो ख़त्म होने के बाद एंड स्क्रीन पे एक वीडियो आएगी, गुड हेल्थ कैप्सूल, वो वीडियो ज़रूर देखें, वो आप लोगों के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होगी। आइए दोस्तों, अब जान लेते हैं इसके साइड इफ़ेक्ट। दोस्तों, इस syrup को पीने के बाद अगर आपको बहुत ज़्यादा नींद आती है शुरू के कुछ दिन, तो आप उससे परेशान मत होइएगा, लेकिन अगर कंटिन्यू ऐसा रहता है हफ्ते डेढ़ हफ्ते तक, तो आप समझ लीजिए आपको ये सूट नहीं हो रहा। या फिर किसी को कब्ज की शिकायत देखने को मिलती है तो भी आप समझ सकते हो कि आपको ये सूट नहीं हो रहा है। कई लोगों को चक्कर आने जैसी शिकायत देखने को मिलती है, तो वो लोग भी ये समझ सकते हैं कि उनको ये सूट नहीं हो रहा है। दोस्तों, मैं आपको बता दूं, कोई भी दवाई यूज़ करने से पहले आप डॉक्टर की सलाह ज़रूर लें। डॉक्टर की सलाह के बिना कोई भी दवाई यूज़ ना करें। आई होप कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। शॉर्ट वीडियो लाने की कोशिश करता हूं ताकि आपका समय बचा सकूं और आसान भाषा में वीडियो लाता हूं ताकि सब तक पहुंच सकूं। तो आज के लिए इतना ही। कल फिर मिलूंगा एक नई वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए। Good bye.